हाइए कि नमस्कार दर्शकों आप सभी का स्वागत है आपके और मेरे फेबरेट न्यूस पॉजिटिव न्यूसमें हिंदी से हमारा मान है हिंदी से हमारा सम्मान है और हिंदी ही देश की शान है दुनिया मैं भाषा है तो अन्यक भारत की बेटी आपकी अपनी हिंदी हूं हिंदी से ही देश का मान है हिंदी सिर्फ एक भाशा नहीं है हिंदी अपने भावों को व्यक्त करने का एक जरिया है हिंदी मातर भूमी से जुड़ी हमारी भक्ति को प्रकट करता है हर साल की तरह इस सप्ता के 14 सितंबर को हमारे दे व्यूस बड़े ही धूम धाम से मनाया गया एक बड़े ही लाजिक की बात है कि हिंदी अज्ञानता से शुरू होती है और एक मनुष्य को गयर से ग्यानि बनाते हुए विराम लेती है तो आए हिंदी बोले हिंदी सीखें और हिंदी सिखाये टाटा कंपनी को मिला नया बनेगा उसके अंदर 900 सांसदों के बैठने के जगा होगी जबकि अभी बैठने के जगा है 545 अर्था जब भी सीटे बढ़ जाएं तो लोगों को बैठने की दिक्कत बिलकुल नहों यह इमारत पार्लेमेंट हाउस के प्लॉट नमबर 118 पर बनाई जाएगी जहां सची वाल बैठने के लिए एक सीट होगी एक सीट की लंबाई 120 सेंटीमेटर अर्थाथ एक सांसस सिर्फ वड़ साथ सेंटीमेटर की जगा पर बैठेगा देश की विव्यतता दर्शाने के लिए सदन की एक भी खिड़की एक दूसरे से मेल नहीं खाएगी जिहां दोस्तों प्रधा आत्मा द्वारा दिया गया यह जीवन अमुल्य जीवन को हमें स्वस्त रखना आती आवश्यक है इस भागदाड़ बरी जिंदगी में खुद के जीवन को स्वस्त रखने के लिए खुद का डॉक्टर खुदी बनना पड़ता है लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह कि आरे करम देखते हैं स्वस्त रहो मस्त रहो डॉक्टर हरीश वैद जी द्वारा कुछ ऐसे घरे लिए टिफ्स जानते हैं जो आपके स्वास्त को स्वस्त रखेगा और मस्त रखेगा हम शानती वंदे मातरम फिर से एक बार आपका स्वागत है 62 वर्ष की एक निवरत सिक्षी का की जो अभी अभी निवरत हुई है उन्होंने सवाल पुछा है कि उनकी कुरुष काया है वजन कम है उनका 50 किलो जीतना वजन है अशक्ती रहती है पेरों में दर्द रहा करता है नायों में कमजोरी आ गई है नस पर नस चड़ जाती है और ऐसीडिटी रहती है तो उसके लिए कि अगर कुछ घर में ही कर सके ऐसा उपाय हो तो बताओ निश्चीत रुप से आप लिख लो लक्षमी भाई उपाय ये है कि आप 100 ग्राम आवला पाउडर ले लो बाजार से 100 ग्राम मिसरी का पाउडर पिले रंकी मिसरी ले लो 100 ग्राम अशोगंदा का पाउडर ले लो और 100 ग्राम शतावडी पाउडर ले लो ये 4 पाउडर इकठा कर लो जरूर इने 100 ग्राम हो 50-50 ग्राम भी ले सकते हैं 25 ग्राम भी ले सकते हैं उसको हिला दो और भोजन के बाद एक एक चमच मुह में डाल दो उसको थोड़ा मुह में गुमाते जाएए लाड के अंदर बराबर मिक्स होने दे बाद में उसको निगल लेना दोनों टाइम तुरन जलन शांथ हो जाएगी जिनको अभी-भी ऐसे दीटी शुरू हुई है या खाने की बाद थोड़ी- उसको सबको बहुत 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 परिणाम मिलते हैं लेकिन ये चूरन बहुत अच्छा रिजल्स देंगा मुह में अगर निगला नहीं सकते तो चोटी सी कटोरी में आप ग्लास एक चमच चूरन ले लेना थोड़ा सा पानी डाल के हिलाके उसको निगल लेना मुह में थोड़ा गुमाते रहना अच्छे ते अच्छे रिजल्स मिलेंगे अस्तु बंदे मातरम इस पूरे विशेक आश्रे में भगवान शीव के चरणों में अरपित करता हूं तो देखादर शकों स्वस्त रहना कितना आसान है बस्वस्त रहने की चाभी आपके हाथ में होनी चाहिए जो कि आपको मिल चुकी है तो आगे बढ़ते हैं हमारे अगले समाचार की ओर विश्व पतल पर भारत कशीष सबसे उचा करने वाले प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोदी जी को positive news की पूरी टीन की ओर से सत्तरवे जनम दिन की धेरो सारी बधाईयां हो बधाईयां हो अजाद भारत में जनम लेने वाले पहले प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का जनम 1915 सितंबर को हुआ था गुजरात के एक चोटे से परिवार में 1971 में वो आरे से संग के साथ जुड़े और 2001 में उन्होंने गुजरात में अपनी मुख्य मंत्री की पत समाली और उसके 14 साल बाद भारत के प्रधान मंत्री बने ऐसे महान प्रधान मंत्री को एक पर फिर हमारी टीम की और से जनम दिन के हार्दिक बढ़ाई और कुछ उनके उलेखने योजनाओं के बारे में मैं आपको ग्याद कराना चाहता हूं उन्होंने उज्वल योजना बनवाई किसान सम्मान निधी योजना बनवाई आयुश्मान भारत योजना बनवाई सुच भारत अभया होते रहें कोविड-19 पूरी दुनिया में काल की तरह चाया हुआ है और इस काल की वज़े से हमारे संबंद बिखरते जा रहे हैं इस संबंद को कैसे समेटे रखें और अपने जीवन में को एक नई स्पूर्ति कैसे दे आए जानते हैं हमारे राजयोगी सूरज भाइदी दिवारा अपना कारे करम क्या करें है अब इस त्रीपुरुष दोनों ही पढ़े लिखे हैं दोनों ही बहुत अच्छी जोब में थे अब थोड़ा धिला हो गया है कम्पनियां या स्कूल कोलेज भी क्या करें स्टूडेंट नहीं आ रहे हैं जो कोलेज हरा भरा रहता था वहां थोड़ा सूखा पना गया है तो दोनों को कटना ही होती है समस्याएं भी कभी कभी तेजी से उभर कर सामने आ जाती है तो संकल्प होता है कि कौन जुके दोनों ही तो हाईली एजुकेटेड हैं दोनों नहीं MA, MBA, MPhil या PhD ऐसे डिगरियां लीग हुई हैं अपनी डिगरियों का अभीमान सब को रहता है कौन जुकें क्या करें अब घर को चलाने के लिए उधर बच्चों के भविश्की भी बहुत चिंता रहती है मावाब दोनों को रहती है लेकिन मैं आप सभी को एक बात पुने पुने कहूंगा कि जैसा समय हो उसको स्विकार करके हमें उसी में जीना सीख लेना चाहिए बविस हमारे हाथ में नहीं है वो हो सकता है अब से भी जादर सुंदर हो जाए हो सकता है ये त्रासदिया ये निगेटिविटी ये आपदाएं विपदाएं ये बैट टाइम सदा के लिए समाप्त हो जाए और हमारे सुनहरे च्छना जाएं इसलिए वर्तमान में हमें सुखी रहना है एक तो पास्ट की कडवाठ को रिपीट नहीं करना है पास्ट का वर्णन नहीं करना है तुमने तब मुझे ऐसे किया था तुमने तब मुझे ऐसे कहा था गड़े मुर्दे नहीं उखाडने नहीं तो बद्बू ही बद्बू फैल जाएगी इसलिए आप दोनों बुद्ध व banda नी अलग समस्जदारी अलग 9 June Kart a ले में कि तो आपके परिवारार की गंगा वहने लगेगी कटूता स्वनाथ हो जाएगी इसका प्रभाव बच्चों पर भी बहुत गहरा पड़ेगा और आप भी सुखी आपका परिवार भी सुखी हो जाएगा हर ताले की चावी होती है और हर समस्या का समधान भी होता है ऐसे ही आपके प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन करने के हम कोशिश करते रहेंगे अपने अध्यात्मिक ग्यान द्वारा तो आएब आगे बढ़ते हैं हमारे कारे करम कल की बाते में जानेंगे विश्व कर्मा दिवस की हर साल सोला सेतंबर को विश्व कर्मा जैनती का आयोजन हमारे देश में पूरे ही धूम धाम से मनाया जाता है अब आप सभी सोच रहे होंगे कि विश्व कर्मा दिवस इतना महत्व क्यों रखता है उत्तर भारत में विश्व कर्मा पूजन किया जाता है इस दिन सभी कारिस्थलों, फैक्टरियों, माइन्स और कमपनीज आदी के मशीनों और जारों की पूजा की जाती है माना जाता है विश्व कर्मा एक देवता थे उन्होंने संसार को बनाया वो ब्रम्ह जी के पुत्र थे और इश्व के रहने की सभी स्थानों का निर्मान उन्होंने किया था विश्व कर्मा को देव शिलपी भी कहा जाता है रिगवेद में विश्व कर्मा का वर्णन अच्छी तरह सिक किया गया है देवताओं के उड़ने वाल विमान का निर्मान भी विश्वकर्मा ने किया था इश्वर के सभी सस्त्रों का निर्मान विश्वकर्मा ने किया था इस दिन सभी कारे को बंद करके पूजन किया जाता है ताकि ज़्यादा कारे और समरद्धी की कामना की जा सके हिंदू शास्त्रों के मानिता दिवता विश्वकर्मा आज के युग के भाषा में इंजीनियर है पुरानिक युग में अश्ट सस्त्र विश्वकर्मा द्वारा ही निर्मित किये गए थे माना जाता है विश्वकर्मा ने ही लंका का निर्मान किया था शिव जी ने माता पारवती के लिए एक महल तयार करने को कहा विश्व कर्मा ने सोने का महल बना दिया इस महल के पूजन के दौरान शिव जी ने राजा रावन को आमंतरित किया रावन महल को देखकर मंत्र मुग्द हो गया जब शिवजी ने उसे दक्षिना में कुछ ले जाने को कहा तो उसने महल ही मांग लिया शिवजी ने उसे महल दे दिया और वापिस परवत पर चले गए ये दिन डॉक्टर विश्वेश वराया के जनम दिन के रूप में मनाया जाता है ये भारत के पहले इंजिनियर थे उन्हें ग्रेटेस्ट इंजिनिरिंग फादर आफ दिन नेशन कहते हैं मोक्ष गुंडम विश्वेश रिया को भारत रतन से नवाजा गया था कहते हैं ट्रेन में एक शक्स सीट से उठा और जोर से चिलाने लगा ट्रेन रोको कोई कुछ समझ नहीं पाया उससे पूर्व उसने ट्रेन की जन्जीर खीच दी ट्रेन का गाट डोड़ा डोड़ा आया खड़क आवाज में पूछा किसने ट्रेन रोकी कोई अंग्रेज बोलता उससे पहले वह शक्स बोलते हुए खड़ा हो गया कि मैंने रोकी है अंग्रेज बोला पागल हो गए हो क्या पहली बार ट्रेन में बैठे हो तुम्हेंपता नहीं बिनाकारण ट्रेन रोकना अपराध है तब वो शक्स बोला कि जी हाँ मुझे पता है मैं ट्रेन न रोकता तो सेखड़ों लोगों की जान चली जाती अब तो जैसे अंग्रेजों का गुस्सा फूट गया सभी लोग उसको अब शब्द बोलने लग गए लेकिन वो शांती से खड़ा रहा जैसे उसे किसी का कोई असर ही नहीं पड़ा किस्सा दरसल आजादी से पहले ब्रिटेन का है और ट्रेन अंग्रेजों से भरी हुई थी उसी ट्रेन के डिब्बे में एक भारतिय बैठा हुआ था उस शक्स ने कहा कि यहां से 200 गस की दूरी पर पट्री तूट गई है रास्ते बार अंग्रेज उसका मजाग बनाते रहे किन्तु सबकी आँखे उस वक्फटी की फटी रह गई जब वाकई बताई गई दूरी के आज पास पट्री तूटी गई थी नट बोल्ट धिले मिले थे सभी पूछने लगए कि आपको इतनी दूरी से यह कैसे पता चला उसने कहा ट्रेन अपनी स्वभावी गटी से चल रही थी किन्तु अचानक पट्री में कमपन बढ़नी शुरू हो गई उसकी गटी में परिवर्तन महसूस हुआ ऐसा तब होता है जब कुछ दूर पर पट्री तूट गई हो इसलिए मैंने ट्रेन की जंजीर खींच दी गट ने पूचा इतना बारीक तकनीकी ग्यान आपको आपको इस साधान व्यक्ति तो नहीं लगते तब उस शक्स ने बताया कि स्रीमान मैं इंजीनियर मोक्ष गुंडम विश्वे शुराय हूँ उनका जनम 15 सितंबर को हुआ था और इस वज़े से ही भारत के पहले इंजीनियर के जनम दिन पर इंजीनियरिंग डे मनाया जाता है साइंटिस ड्रीम जो देखते हैं इंजीनियर्स उसे पूरा करते हैं पॉजिटिव नियूज की तरफ से आप सभी दुनिया के महान इंजीनियर्स को हैपी इंजीनियर्स डे आए जानते हैं कहानी के माध्यम से कि हमें अमारे जीवन में कौन-कौन से गुण धारन करने चाहिए अपना कारे करम लेकर आ रही हैं BK प्रवबहन जी जो की मध्वन से आपको रोज रोज नई नई अच्छी अच्छी कहानिया लेकर आती हैं देखते हैं कारे करम कहानी से सीखो आज दुनिया में हर व्यक्ति शांती चाहता है चाहलाग पती हो, करोबपती हो, अरबपती हो लेकिन मन की शांती सब को चाहिए मन की शांती इंसान को क्यों नहीं मिल रहे EGO एक बार नारची भगवान के पास पहुंचे भगवान जल्दी जल्दी में कहीं जा रहे थे नारची ने पुछा भगवान इतनी जल्दी कहां जा रहे है कहां भी तुम नहीं टोको, तुमें नहीं बताऊंगा क्योंकि तुम तीनों लोग में चले जाते हो, नाराइन नारेन करते और जो काम मैं करने जा रहा हूँ, तुम लोगों को बता दोगे कहा नहीं भगवान, मैं आपका सबसे बड़ा भागत हूँ, मैं नहीं बताऊंगा, बताईए ना आप कहां जा रहे हैं भगवान ने कहा नारत, मैं मनुष्य की मन की शांती चुपाने जा रहा हूँ, नारत ने पूछा, भगवान आपको मन की शांती चुपाने की आवश्रकता क्यों हो गई, कहा जब तक मनुष्य दुखी नहीं होता, तब तक मुझे यादी नहीं करता, शांती के लिए याद कर ताकि उसके शांती में चुपा दूं वो मुझे याद करता रहा है नाराध ने मस्करा के पुछा भगवन शांती कहां चुपाएंगी का मैं मन की शांती ऊपर अंतरिक्ष में चुपाने जा रहा हूं भगवान ऐसी गलती मत किजिए मनुष्य मंगल पे चंद्रमा पर हूँ वथ उसकी शांती खुज लेका भगवन ने का सही कहां भगवन ने का ठीक है मैंने दूसरी जगह सोच ली है नाराध जिनने का भगवन कहां से हैना किसी को बत्तावों कि तो नहीं है भगवन तो एन मनुष्यकी मन की शांती पाताल लोक में चुपाने जा नारतने का भगवान वहां पर भी मत चुपाईए क्योंकि मनुष्य ने अंडर्ग्राउंड मार्केट अंडर्ग्राउंड रेल और अंडर्ग्राउंड सब कुछ बना लिया है इंसान धर्ती के नीचे भी पहुंच गया है भगवान तो चिंतित हो गए आस्मान में भी पहु और तब भगवान ने कहा अब मैंने जो जगह सूची है वहां से मनुष्य कभी मन के शांती नहीं ढूंडेगा नारत ने पुछा कहा भगवान कहा उसके मन में मनुष्य कभी अपने आपको नहीं देखता है, हर इंसान को देखता है, वो क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है, इसमें ये अगोन है, इसमें ये कमी है, लेकिन कभी अपने आपको नहीं देखता, जो कभी दास ने कहा, बुरा जो देखन मैं चला, बुरा ना मिलिया कोई, जो मन की शांती मिलेगी ने, जुकने का मतलब क्या हो, अपने इगो को, अपने अहम को जुकाना, और जब तक हम सर जुका के नहीं देखेंगे, शांती तो मेरे गरे का हार है, शांती आत्मा का स्वधर्म है, और अंदर देखने के लिए सर को जुकाना होगा, अपने इगो को समा तो करना होगा और तब नारजी ने कहा भगवन ये एक दम सही जगा आपने ढूंड ली आपने सही कहा मनुष्य कभी अपने अंदर नहीं जाकता नहीं देखता मुझमें क्या कमी है और वो सही में शांति नहीं पाएगा नारजी ने तो किसी को नहीं बताया लेकिन भाईयो बेनों आपकी ये बेहन आजाब को बता रही है अगर आप जीवन में शांति चाहते हैं अपने अंदर चांक कर देखें जहां दुनिया से बात करते हैं दुनिया की सैर करते हैं कुछ पल अपने आप से बात करें कुछ पल अपने की दुनिया है जिसे मन कहते हैं जिसे आत्मा कहते हैं आत्मा का स्वधर्म शांती है जब तक आप आत्मा की स्थिति में इस्थित नहीं होते आपको शांती की अनुफुति नहीं हो सकती और जैसे कि हमने पहले भी कहा था अध्यात्मिक्ता एक मात्र साधन है सची सुख और श आपिन को कही न त्यांतिए पर्मात्मा से जोणंदा होगा और अच dobसर माशुद्मा सकारत्ना उर्जा का संचार आपके अंदर होगा आप आत्मी की स्तिती में थी chicks होगे आटोमेटिकली आपको परम्षांति की एन्भूति होगी और आज शांति से बड़े दुनिया में कोई चीज नहीं आशा है आप जरूर अपने अंदर जाकेंगे अपने आत्मा को देखेंगे और आत्मा का सुधर्म शांति उसकी एन्भूति करेंगे इन्हें शब्द के साथ कहानिया हमें प्रेणना देती हैं सकरात्मक सोच रखने का बढ़ावा देती हैं और हमारे व्यक्तित वकों निखारती हैं आज की कहानी से आपके घुनों में बदलाव अवश्या आएगा ऐसा हम समस्ते हैं और हमारे कारिक्रम देखते रहिए बने रहिए हमारे साथ आपक झाल झाल